नमस्कार, जय हिंद प्यारे बच्चों। indian_army Agniveer में जीडी यानी कि जो आपकी ग्राउंड ड्यूटी होती है, आपके सामने मैं पूरी डिटेल्स लेके आया हूं प्यारे बच्चों। अगर आप भी ARMY में जाना चाहते हैं अग्निवीर के थ्रू, वो भी जीडी ट्रेड में, तो प्यारे बच्चों आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है। प्यारे बच्चों, चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपनी डेट ऑफ बर्थ जरूर हमें कमेंट में बताइए कि आप किस स्टेट से जुड़े हुए हैं हमसे और आपकी डेट ऑफ बर्थ इस समय पर क्या है। प्यारे बच्चों, आइए शुरू करते हैं आज का बहुत ही प्यारा सा सेशन आप सभी के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको जो मुख्य चीज याद रखनी है, सबसे पहले नंबर पे कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, रिटन एग्जाम टेस्ट जो होता है, Physical होता है और मेडिकल होता है। वन बाय वन हर चीज के विषय में जानेंगे। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहला पॉइंट है क्वालिफिकेशन। आर्मी जीडी के लिए आपकी क्वालिफिकेशन जो है टेंथ क्लास है। प्रत्येक विषय में तैंतीस नंबर होने चाहिए और पैंतालीस परसेंट सारे सब्जेक्ट्स में मिलाकर हों, यानी ओवरऑल आपकी जो परसेंटेज होनी चाहिए टेंथ क्लास में वो पैंतालीस परसेंट होनी चाहिए। यहां पर हम बात करते हैं प्यारे बच्चों रिटन एग्जाम के लिए। तो रिटन एग्जाम में आपका ऑनलाइन एग्जाम होता है प्यारे बच्चों। अग्निवीर से पहले तो होता था ऑफलाइन, लेकिन अब आपका ऑनलाइन एग्जाम होता है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। तो अतः आप ऑनलाइन अपनी प्रैक्टिस करते रहें कंप्यूटर पर बैठ के कि किस तरीके से ऑनलाइन टेस्ट दिया जाता है। प्यारे बच्चों, टोटल जो क्वेश्चन होते हैं आपके पचास होते हैं। एक क्वेश्चन जो होता है वो दो नंबर का होता है और पूरा पेपर जो होता है आपको प्यारे बच्चों वो सौ नंबर का होता है आर्मी जीडी का। और ये पचास क्वेश्चन आपको साठ मिनट में करने होते हैं प्यारे बच्चों, साठ मिनट में। लड़के और लड़कियों के हाइट, चेस्ट, वेट सब चीजों के विषय में हम यहां पर चर्चा करेंगे। पहले जान लेते हैं आपके Physical टेस्ट के बारे में कि Physical टेस्ट जो होता है आपको कैसे करना होता है। तो प्यारे बच्चों, आर्मी जीडी में जो Physical टेस्ट होता है इसके नंबर आपके जुड़ते हैं रिटन एग्जाम के साथ में, तभी आपकी मेरिट तैयार होती है। अब आप जो इसका Physical करेंगे इसके लिए आपको ध्यान रखना है सोलह सौ मीटर की जो रेस है इसमें बहुत ही टफ कंपटीशन होता है, यानी कि इसमें एक तो होता है ग्रुप फर्स्ट, एक होता है ग्रुप सेकंड, सेकंड ग्रुप, और एक होता है बच्चों कि अगर आप पांच से पैंतालीस मिनट पैंतालीस सेकंड से ज्यादा में अगर आप दौड़ के आते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, यानी कि आप फेल हो जाते हैं। प्यारे बच्चों, फर्स्ट ग्रुप की जो रेस होती है आपकी पांच मिनट तीस सेकंड में होती है, जिसके आपको साठ नंबर मिलते हैं। और आप बीम जो लगाते हैं, बीम आपको अगर दस लगा देते हैं आप तो आपको चालीस नंबर मिलते हैं। अगर आप नौ बीम लगाते हैं तो तैंतीस नंबर मिलते हैं। आठ बीम लगाने पर सत्ताईस नंबर और सात बीम लगाने पर इक्कीस नंबर मिलते हैं। और वहीं पर अगर आप छह बीम लगाते हैं तो आपको सोलह नंबर मिलते हैं।
बच्चों, आपको इसमें एक गड्ढा होता है नौ फीट नाइन फीट का एक डिच होता है, गड्ढा होता है जिसको आपको पास करना होता है कूद करके। और जिग जैग होता है यानी टेढ़ा मेढ़ा एक रास्ता बनाया होता है लकड़ियों का जिससे आपको चल के जाना होता है। ये आपके क्वालिफाइंग नेचर होते हैं। ध्यान रखना, गड्ढे कूदने के लिए आपको तीन चांस मिलते हैं, तीन चांस में ही आपको मात्र कूदना है। अगर आप तीन बार में नहीं कूद पाते हैं तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। गर्ल्स के लिए अगर हम बात करें, लड़कों की हाइट के लिए भी हम बताएंगे नीचे। गर्ल्स की बात करें प्यारे बच्चों तो गर्ल्स के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए और गर्ल्स के लिए जो वेट चाहिए वो सैंतालीस किलोग्राम से लेकर के सत्तावन किलोग्राम चाहिए। वैसे तो जो वेट होता है वो लंबाई के प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। और बाकी रनिंग की बात करें तो सोलह सौ मीटर रनिंग लड़कियों को करनी होती है। सात मिनट तीस सेकंड में अगर आप रेस मारते हैं तो आपको फर्स्ट ग्रुप का होता है। अगर आप आठ मिनट में रेस मारती हैं तो आपको सेकंड ग्रुप में रखा जाता है। आपको लॉन्ग जंप जो करनी होती है दस फीट करनी होती है, ये केवल क्वालिफाई होती है। और जो आपका हाई जंप होता है वो तीन फीट होता है जो क्वालिफाई होता है। यहां पर बात ध्यान देने वाली ये है कि आपके पास में जो जंपिंग होती है, चाहे हाई जंप हो चाहे लॉन्ग जंप हो, आपको इसमें तीन अटेम्प्ट मिलते हैं। तीन अटेम्प्ट में अगर आप इसको क्वालिफाई कर जाते हैं तो क्वालिफाई हो जाते हैं। अगर आप नहीं कर पाते हैं तीन बार में तो आप डिस्क्वालीफाई यानी कि फेल कर दिए जाते हैं। आगे बढ़ेंगे, आगे आपको दिया हुआ है लड़के और लड़कियों की हाइट और चेस्ट के विषय में। तो प्यारे बच्चों, लड़कों की जो हाइट है एक सौ सत्तर सेंटीमीटर है और लड़कियों की जो हाइट होती है एक सौ बासठ सेंटीमीटर चाहिए आर्मी अग्निवीर जीडी में। लड़कों का सीना जो है सतहत्तर सेंटीमीटर नॉर्मल होना चाहिए बिना फुलाए और पाँच सेंटीमीटर का आपका फुलाव होना चाहिए। लड़कियों की हाइट प्यारे एक सौ बासठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो आर्मी अग्निवीर के लिए अगर आप प्यारे बच्चों तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपसे कहना चाहूंगा आप HDA defence academy Uttar Pradesh academy को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको लिखित परीक्षा के साथ साथ Physical की भी तैयारी कराई जाती है। और आप अगर चाहते हैं कि हम किसी ना किसी ऐसी एकेडमी से जुड़े जहां पर हमें रिटन एग्जाम के साथ साथ Physical और उसी के साथ कंप्यूटर पर हमको तैयारी कराई जाए अपने रिटन एग्जाम की प्रैक्टिस के तौर पे, तो प्यारे बच्चों आप हमें कॉल कर सकते हैं आप हमारे दिए गए नंबर पर, जो कि आपको nine one nine three seven seven zero six zero two पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं। आर्मी जीडी के लिए, आर्मी टेक्निकल के लिए, आर्मी क्लर्क के लिए किसी भी प्रकार की आपको तैयारी करनी हो, airforce, navy, army offline batch में रह करके आप हमारे यहाँ तैयारी कर सकते हैं, जहां आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलती है। प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं आपको बात समझ आई होगी। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।